आज हम प्रागैतिहासिक काल प्रीहिस्टोरिक टाइम्स से संबंधित प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। ये सभी प्रश्न गत परीक्षाओं में पूछे गए हैं। आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी पसंद आएगी। प्रागैतिहासिक काल के महत्वपूर्ण प्रश्न। एक, संघावो गुफा किस समय की है? अंश, मध्य पुरापाषाण काल, पाकिस्तान। दो, किस स्थल से मानव शवाधान के प्रमाण मिले हैं? अंश, लेखिया। यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ सत्रह शवाधान प्राप्त हुए हैं। यह कैमूर की पहाड़ी में स्थित है। तीन, मातृदेवी की हड्डी से निर्मित आकृति कहाँ से प्राप्त हुई है? अंश, बेलन घाटी, उत्तर प्रदेश। यह आकृति उच्च पुरा प्रस्तर युगीन है। चार, पहिए का आविष्कार कब हुआ? अंश, नवपाषाण काल में। पांच, मध्य पाषाण कालीन मानव शिकार के लिए किससे बने उपकरणों का प्रयोग करता था? अंश, पत्थर। छह, निम्न विशेषता किन सिक्कों की है? ये भारत में सबसे पहले विद्यमान सिक्के थे। इन पर एक से अधिक पंच की मुहरें हैं। इन पर अनेक प्रकार के प्रतीक निरूपित होते हैं। इन पर हमेशा जारी करने वालों के उत्कीर्ण लेख नहीं होते हैं। अंश, आहत, पंचमार्क सिक्के। सात, इसामपुर, कर्नाटक संबंधित है। अंश, पाषाण उपकरण निर्माण का केंद्र। आठ, परागकण एवं बीजाणुओं के परीक्षण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? अंश, पेलिनोलॉजी। नौ, सिक्कों के अध्ययन को कहते हैं। अंश, न्यूमिमेटिक। दस, गुफकराल कहाँ स्थित है? अंश, सिंधु घाटी में। ग्यारह, किस स्थल से स्थायी जीवन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? अंश, मेहरगढ़। यह पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। बारह, रॉबर्ट ब्रूस कूट कौन थे? अंश, एक भूवैज्ञानिक। इन्होंने भारत में प्रथम पूर्व पाषाणिक उपकरण की खोज की थी। उन्होंने यह उपकरण पल्लवरम, तमिलनाडु से प्राप्त किया था। तेरह, निम्न में से प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है। अंश, भीमबेटका। जौरा, मध्य प्रदेश तथा भीमबेटका प्रागैतिहासिक कालीन स्थल है। यहां से प्रागैतिहासिक कालीन चित्रित शैलाश्रयों के प्रमाण मिले हैं। चौदह, गंगा के मैदान में मानव बस्ती का प्राचीन अवशेष कहाँ मिला है? अंश, कालपी। कालपी उत्तर प्रदेश में है। यह यमुना नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है। यहां से हाथी की सूंड का जीवाश्म तथा 4500 वर्ष पुराने औजार प्राप्त हुए हैं। पंद्रह, किस व्यक्ति ने पल्लवरम से प्रथम पूरा प्रस्तर युगीन औजार की खोज कर देश में प्रागैतिहासिक अध्ययन का रास्ता खोला? अंश, रॉबर्ट ब्रूस कूट। सोलह, निम्न में से किस घाटी में पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल व नवपाषाण काल के अवशेष एक क्रम में पाए गए हैं? अंश, बेलन घाटी। सत्रह, सात हजार ईसा पूर्व की बस्ती एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं?
अंश, मेहरगढ़, पाकिस्तान। ये भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम गाँव है। यहाँ से भैंस पालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। गेहूँ व जौ के सर्वप्रथम साक्ष्य कपास, खजूर व अंगूर की खेती के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। मेहरगढ़ की बलूचिस्तान की रोटी की टोकरी कहाँ जाता है? अठारह। प्राचीनतम गौशाला के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? अंश, महगरा, उत्तर प्रदेश। उन्नीस। विश्व में चावल के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? अंश, कोल्डिहवा, उत्तर प्रदेश। बीस। इनाम गाँव स्थित है। अंश, महाराष्ट्र। यहाँ से जोरवे संस्कृति के मृदभांड प्राप्त हुए हैं। ये बड़ी बस्ती थी, जो किलेबंद थी। यहाँ घरों के प्रकार व बनावट अलग अलग है, जो कि वर्ग विभाजन के स्पष्ट साक्ष्य है। इक्कीस। निम्न में से कौन सा ग्रंथ भारतीय व्यापारियों की कटाह द्वीप की यात्रा का वर्णन करता है? अंश, बावेरु जातक। बाईस। नवपाषाणकालीन गर्तावसो, गड्ढा घर के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? अंश, बुर्जहोम व गुफक्राल। ये दोनों जम्मू कश्मीर में है। बुर्जहोम यहाँ मानव के साथ कुत्ते के दफनाने के अवशेष मिले हैं व झीलों के किनारे गर्तावास, गड्ढा घर के साक्ष्य मिले हैं। गुफक्राल, इसका अर्थ कुम्हार की गुफा होता है। यहाँ गर्तावास बड़े पैमाने पर मिले हैं। यहाँ हड्डी के उपकरण भी मिले हैं। तेईस। किसने अपनी पुस्तक प्री हिस्टोरिक इंडिया में पाषाण काल के बारे में विस्तृत चर्चा की है? अंश, स्टुअर्ट पिगट। चौबीस। होमो इरेक्टस का कपाल कहाँ से प्राप्त हुआ है? अंश, हथनौरा, नर्मदा घाटी। पच्चीस। किस पुस्तक में प्रतिष्ठान एवं तग को दक्षिणपथ के अंतर्राज्यीय बाजार कहा गया है? अंश, Periplus of the Erythraean Sea. छब्बीस। प्रागैतिहासिक मानव का प्राचीनतम जीवाश्म कहाँ से प्राप्त हुआ है? अंश, हथनौरा। सत्ताईस। शिशुपालगढ़, उड़ीसा, संबंधित है। अंश, प्रारंभिक ऐतिहासिक काल का नगरीय स्थल। अट्ठाईस। कावेरी नदी पर स्थित संगम काल का समुद्र बंदरगाह पत्तन था। अंश, पुहान। उनतीस। सातवाहन युग में अमरावती को किस नाम से जाना जाता था? अंश, धान्यकटक। तीस। मध्यपुरा पाषाणकालीन संस्कृति को किस नाम से जाना जाता है? अंश, फलक संस्कृति। इसकी खोज एच डी सांकलिया ने की थी। यहाँ औजार फलक से बने होते थे, जैसे खुरचनी, स्क्रेपर, पॉइंट, तक्षणी, बेधनी, ब्यूरीन। यहाँ उपकरण क्वार्ट्ज के साथ साथ फिल्ट, चर्ट व जेस्पर पत्थर के भी बने होते थे। स्थल नेवासा, चिरकी, महाराष्ट्र और हथनोरा मध्य प्रदेश में है। प्रागैतिहासिक काल के महत्वपूर्ण प्रश्न। इकतीस। भारतीय प्रागैतिहासिक पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? अंश, ए कनिंघम को। ये 1870 से अठारह तक भारतीय पुरातत्व विभाग के निदेशक रहे थे। इन्हें प्राचीन मुद्राशास्त्र का अधिकारी विद्वान कहा जाता है।
प्रमुख ग्रंथ, the ancient geography of India, the book of Indian issues. बत्तीस, सुमेलित करो। पुरापाषाण काल शैलाश्रय अधिवास के प्रमाण। मध्यपाषाण काल नदी तटावास। नवपाषाण काल गर्त अधिवास। ताम्रपाषाण काल कच्चे एवं पक्के मकान। अंश, सभी सही सुमेलित है। तैतीस, Periplus of the Erythraean Sea नामक पुस्तक मुख्य रूप से किस पर प्रकाश डालती है? अंश, व्यापार एवं वाणिज्य। चौंतीस, किस संस्कृति के काल मापन का विशेष ज्ञान किस तरह के उत्खनन से होता है? अंश, लंबवत उत्खनन। पैंतीस, दक्षिण भारत की महापाषाणिक समाधियाँ किस काल की है? अंश, लौह काल की। छत्तीस, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? अंश, हेरोडोट्स को। सैंतीस, इन्होंने हिस्टोरिका पुस्तक लिखी, जिसमें पांचवीं सदी ईसा पूर्व के भारत फारस के संबंध का वर्णन किया है। इसके अनुसार डेरियस प्रथम ने फारस के यूनानी अंश सैनिक स्काईलैक्स के द्वारा सिंधु नदी से ईरान तक का जलमार्ग खोजा था। अड़तीस, असत्य कथन बताइए। दक्षिण भारत में गुंटूर एवं कुरनूल जिलों में पुरापाषाण कालीन कब्रें मिली है। कैमूर श्रेणी एवं मिर्जापुर ज़िले में पुरापाषाण कालीन चित्रशाला मिली है। दक्षिण भारत में लोह युग पाषाण युग के तुरंत बाद शुरू होता है। भारत में पुरापाषाण कालीन मानव अग्नि के प्रयोग से परिचित नहीं था। अग्नि का प्रयोग मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण या नव पाषाण काल में हुआ। अंश, सभी सही है। उनतालीस, प्रागैतिहासिक काल की जोती हुई भूमि खोजी गई है। अंश, कालीबंगा में। कालीबंगा राजस्थान में प्राक हड़प्पा तथा हड़प्पा कालीन संस्कृतियों के अवशेष मिले हैं। चालीस, प्रागैतिहासिक कुल्हड़िया प्राप्त हुई है। अंश, अतिरपक्म से। यह पाषाणकालीन स्थल है, यहाँ से हैंड एक्स, क्लीवर तथा फलक उपकरण प्राप्त हुआ है। इकतालीस, किस क्षेत्र के महापाषाणकालीन मृदभांडों का अंदर का रंग काला है तथा बाहर का रंग लाल है व इन रंगों के मृदभांडों पर अलग ही पुताई हुई है? अंश, दक्षिण भारत। बयालीस, कुल्हाड़ी, गंडासा, विदारणी, खंडक उपकरण आदि औज़ार संबंधित है। अंश, पुरापाषाण संस्कृति। तैतालीस, सुमेलित करो। दमदमा मध्यपाषाण काल। कुरनूल की गुफाएँ उच्च पुरापाषाण काल। टेक्कल कोट नवपाषाणिक स्थल। अंश, सभी सही सुमेलित है। दमदमा में पाषाणोपकरण, स्क्रेपर, चांद्रिक, संबाहु त्रिभुज मिले हैं। दमदमा उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ इकतालीस नरकंकाल मिले हैं, जिनमें एक कब्र में तीन मानव कंकाल एक साथ मिले हैं और पाँच कब्रों में युगल शवाधान व पैंतीस कब्रों में एकल शवाधान के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं।
टिकल कोट कर्नाटक में स्थित है। चौवालीस, पाषाण काल को कितने भागों में बांटा गया है? अंश तीन। पुरापाषाण काल पांच लाख से दस हजार वर्ष पूर्व। मध्यपाषाण काल दस हजार से आठ हजार वर्ष पूर्व। नवपाषाण काल आठ हजार से छह हजार वर्ष पूर्व। पैंतालीस, चिरांद स्थित है। अंश बिहार। छियालीस, पीर काल्म स्थित है। अंश केरल में। पीर काल्म शवाधान केंद्र प्रसिद्ध है। सैंतालीस, सूची एक को दो से मिलाइए। अतिरिक्तम स्थल पुरापाषाण काल। चापानी मांडो मध्यपाषाण काल। इनाम गांव ताम्रपाषाण काल। कुल्ली पूर्व हड़प्पा। अंश सभी सही सुमेलित है। अड़तालीस, पाषाण काल प्रागैतिहासिक काल को साक्ष्यों लिखित पुरातात्विक के आधार पर इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है? अंश थ्री। प्रागैतिहासिक काल लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं, पुरातात्विक साक्ष्य उपलब्ध। आद्य ऐतिहासिक काल लिखित व पुरातात्विक साक्ष्य दोनों उपलब्ध परंतु लिखित साक्ष्य पढ़े नहीं जा सके हैं। उदाहरण सिंधु सभ्यता। ऐतिहासिक काल लिखित व पुरातात्विक साक्ष्य दोनों उपलब्ध व लिखित साक्ष्यों को पढ़ा जा सकता है। उनचास, भारत में प्रागैतिहासिक काल का जनक किसे कहा जाता है? अंश डॉक्टर प्राइमरोज। इन्होंने 1842 में कर्नाटक के रायचूर जिले में लिंगसुगुर नामक स्थान पर पाषाण उपकरण छुरा व तीर के फलक खोजे।
इसी तरह वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। Thanks for watching.